Uttar Pradesh में महिलाओं को लेकर के जो योजनाएँ चल रही हैं और अपराधों को लेकर के जो स्थिति है, इसको लेकर आज हम बात करेंगे राज्य महिला आयोग की अध्यक्षा Vimla Batham से। वो सीतापुर पहुँची हुई हैं। पहला सवाल है कि Uttar Pradesh में महिला संबंधी अपराधों की क्या स्थिति है?
देखिए, पहले से तो बेटर है, पहले से अपराध कम हुए हैं। और एक बात मैं आपको ज़रूर कहना चाहूँगी, बहुत बड़ा सूबा है, बहुत बड़ा प्रांत है। आप समझिए कि इस यूपी के अंदर Uttarakhand जैसे पांच राज्य आ जाएं, इतना बड़ा प्रांत है। चौबीस करोड़ की आबादी है और उसमें बारह करोड़ महिलाएं भी हैं। तो बारह करोड़ महिलाओं के लिए हम ये तो नहीं कह सकते हैं कि एकदम सब कुछ ठीक हो जाएगा या हो गया है, लेकिन हाँ, काफ़ी योगी जी ने काफ़ी योजनाओं की तरफ भी ध्यान दिया और महिला सुरक्षा की तरफ और सम्मान की तरफ भी ध्यान दिया है। जो उनका एक मिशन शक्ति जो एक कार्यक्रम चला है, बहुत ही महत्वाकांक्षी कार्यक्रम है वो, उसमें उसके अंतर्गत महिला सुरक्षा, महिला सम्मान, महिला स्वावलंबन, ये चीज़ें उन्होंने प्राथमिकता से रखी हैं। तो महिला सुरक्षा की दृष्टि से अगर हम देखें तो इस समय आप देखो कि इस समय चेन खींचना बहुत कम है, कम क्या ना के बराबर हो गया है प्रदेश में। और अपहरण की घटनाएं भी इक्की दुक्की आती हों, वरना नहीं के बराबर हैं। तो ये दो घटनाएं जो मेन थी, जब जहाँ जो पिछले सरकारों में या पिछले दिनों में हमें कह सकते हैं कि लड़कियां जाती थी तो डरती थी, रात में थोड़ा शाम होते ही उनको लगता था कि कैसे जाएंगे कैसे, या आते हुए डरती थी, कॉलेज से आते हुए, ट्यूशन से आते हुए, अपनी नौकरी से आते हुए। अब मुझे लगता है किसी हद तक वो स्थिति थोड़ी सुधर गई है।
तो आप किस प्रकार के अपराध मानती हैं? ऐसा मानती हैं क्या जो ये तलाक वाले अपराध हो रहे हैं जिसमें ज़्यादातर उनमें पुरुषों की स्थिति कहाँ पाती हैं, वो क्यों तलाक जैसा कदम उठा रहे हैं?
देखिए, एक तो मैं कहूँगी आपसे कि जो ये आज का जो लिव इन वाला मामला हो गया है, इसने महिलाओं की स्थिति थोड़ी सी उसमें क्या हो गया है कि जो पत्नियां हैं उनको पति छोड़ देते हैं और दूसरी महिला के साथ रहने लगते हैं, तो वो बेचारी, उनके बच्चे भी हैं, वो खुद भी हैं, उनको ना तो भरण पोषण मिलता है, ना सुरक्षा मिलती है, ना सम्मान मिलता है। तो वो बहुत दुखी हैं और ज़्यादातर केस हमारे पास इसी तरह के आते हैं कि पति ने छोड़ दिया है, पति मारपीट करता है, पति उनको पूरी खाना पीना नहीं देता है, जो भी है, इस तरह के केसेस ज़्यादा आते हैं घरेलू हिंसा संबंधित।
ऐसा क्यों करते हैं पुरुष? क्या लगता है उनका कहीं और संबंध होता है क्या?
कहीं और संबंध भी है, या हम ये कह सकते हैं कि मन उब गया है, या जो भी है, कारण बहुत सारे हो सकते हैं। या पत्नी से विचार नहीं मिलते हैं, पत्नी के साथ तालमेल नहीं बैठता है, जो बहुत सारे कारण हो सकते हैं। कारण तो बहुत सारे हो सकते हैं, लेकिन ये है कि ये जो जुल्म करते हैं ये बहुत गलत है। इसके लिए महिला आयोग बहुत सतर्क है। महिला आयोग चाहता है कि इस तरह की जो जुल्म है, जो इस तरह के आवाज़ें हैं महिलाओं की दुखी भर, दुख भरी, वो ना सुनाई दे और वो ठीक से अपने घर में। अब एक महिला जो बताइए आप सात साल, आठ साल, दस साल, पंद्रह साल अपने घर में रही है, रानी बनकर रही है, और अचानक आप आए और कहें कि तुम, तुमसे हमारा मन उब गया, तुम जाओ बाहर, तो कैसा लगेगा?
जी बिल्कुल।
और फिर दूसरी बात है कि सब महिलाएं तो कमाती नहीं हैं, सब तो अर्निंग में नहीं है, जो नहीं अर्निंग में है उनके लिए तो बहुत मुश्किल है कि वो कैसे पेट पालेंगे अपने बच्चों का और अपना।
Vimla Batham जी, जब आप सीतापुर आई हुई तो आज हाई कोर्ट ने एक टिप्पणी की है कि महिला संबंधी अपराध बढ़े हैं और जो कार्रवाइयाँ हो रही वो उतनी कारगर नहीं हो रही जितना बताया जा रहा है।
जी। देखिए, माननीय न्यायालय के ऊपर तो कुछ भी कहना नहीं संभव है, आ, लेकिन अगर अपराध बढ़े हैं तो उनकी तरफ महिला आयोग को तो विशेष रूप से ध्यान देना है और महिला आयोग पूरी कोशिश करेगा कि अपराध कम हो, अपराधों में कमी आए और जिन जो महिलाएं पीड़ित हैं उनको सबसे पहले न्याय मिले और न्याय के लिए जो भी कदम उठाने पड़े वो सख्त कदम हो, वो भी महिला आयोग उठाएगा।
महिलाओं के प्रति जो अपराध हो रहे हैं उसको लेकर महिला आयोग सजग है। जो महिलाएं इंटरनेट पर अपराध कर रही हैं, आप देख रहे होंगी हर ज़िले में अपराध बढ़े हुए हैं। इंटरनेट पर पहले वीडियो कॉल होती है, उसके बाद उनसे पैसा वसूलने की घटनाएं होती हैं। सीतापुर में एक व्यक्ति ने आत्महत्या कर ली इसीलिए कि रुपए मांगे गए और कहा हम वीडियो आपका चैट कर देंगे। ऐसे अपराध बढ़े हैं, इनके लिए कैसे रोकथाम हो?
देखिए, साइबर क्राइम का केस है जिस तरह का आप बता रहे हैं और इसमें पूरी इंक्वायरी होनी चाहिए और जो भी गुनहगार हैं, चाहे वो महिला हो या पुरुष हो, दंड जरूर अवश्य मिलना चाहिए। जो भी दंड उनका बनता हो, न्यायोचित हो, वो उनको दंड मिलना चाहिए।
बिल्कुल, तो ये राज्य महिला आयोग की अध्यक्षा हैं जो सीतापुर पहुंची हैं, जिन्होंने आज समीक्षा भी की और महिला संबंधी अपराधों को लेकर फिलहाल आपका कहना है कि चूंकि सूबा बड़ा है और इस कारण अपराधों पर कमी आई है, लेकिन और भी अभी कार्रवाई करने की ज़रूरत है। सीतापुर से ABP Ganga के लिए पंकज सिंह गौर।